प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा पांचवी का हिंदी विषय का पाठ नंबर आठ पढ़ेंगे बच्चों। ये एक छोटी सी कहानी है बच्चों। इस कहानी का शीर्षक है मेहनत। बच्चों, मेहनत करने से हमें हर क्षेत्र में सफलता मिलती है। और इस कहानी में क्या है, चींटियाँ कैसे अनाज को खींच खींच कर अपने बिल की ओर ले जाती हैं तो हमें चींटियों से सीखना चाहिए कि मेहनत करने से सारे काम सफल हो जाते हैं और हमारी ज़िंदगी जो है वो बड़ी आरामदायक हो जाती है। आओ शुरू करें बच्चों। पाठ नंबर आठ, मेहनत। रानी आज बहुत उदास है। कल उसकी पाठशाला में खेल प्रतियोगिता होने जा रही है। वह कई दिनों से इसके लिए तैयारी कर रही थी, मगर आज जब फाइनल रिहर्सल हुई तो वह उसमें चौथा स्थान ही पा सकी। रिहर्सल क्या होता है बच्चों? प्रैक्टिस करना। उसे उदास देख उसकी दादी माँ ने उससे पूछा, बेटी रानी, आज तुम प्रसन्न नहीं हो, कारण क्या है? रानी ने उन्हें सब बात बताई। दादी माँ ने उसकी पूरी बात बड़े ध्यान से सुनी। वे कुछ देर सोचती रही, फिर बोली, उठो रानी, मेरे साथ पीछे आँगन में चलो। दादी माँ रानी के साथ पीछे आँगन में गईं। वहाँ उन्होंने रानी को चींटियों की एक लंबी कतार दिखाई, जो अपने बिल में से निकल रही थीं और दूर पड़े रोटी के टुकड़े में से छोटे छोटे कणों को खींचकर बिल की ओर ला रही थी। दादी माँ ने कहा, देखो रानी, ये नन्ही चींटियाँ कितनी मेहनत से रोटी के इन कणों को इकट्ठा कर रही हैं। अच्छा, अब देखो मैं क्या करने जा रही हूँ। दादी माँ ने गीली मिट्टी से उस बिल को अच्छी तरह बंद कर दिया। रानी बोली, दादी माँ, आपने ये क्या किया? दादी माँ बोली, बिटिया, चुपचाप देखती रहो। रानी हैरानी से मिट्टी से ढके उस बिल को देखती रही। अब चींटियाँ बाहर कैसे आएँगी, ये रानी सोचने लगी।
मगर थोड़ी देर बाद उसने देखा कि चींटियों ने उस मिट्टी में भी छेद कर लिया है और अब वे कतार बनाकर, मतलब लाइन बनाकर दोबारा अपने काम में जुट गईं। क्या काम था बच्चों उनका? रोटी के कणों को इकट्ठा करना। रानी समझ गई, जब चींटियां हिम्मत नहीं हारती और लगातार मेहनत करती रहती हैं तो भला वह मेहनत क्यों नहीं कर सकती। रानी उठी और बाहर पार्क में जाकर कल होने वाली खेल प्रतियोगिता की तैयारी में जुट गई, बिना थके बिना रुके। अगले दिन प्रतियोगिता में पहला स्थान जिस छात्रा को मिला वह थी रानी। बच्चों, क्षेत्र कोई भी हो, चाहे खेल प्रति-, प्रतियोगिता हो, चाहे हमारी पढ़ाई हो, बच्चों जब हम मन लगाकर लगन से पढ़ाई करेंगे, पूरी मेहनत करेंगे तो हम जरूर कामयाब होंगे। आगे बच्चों अभ्यास, नीचे गुरमुखी और देवनागरी लिपि में दिए गए शब्दों को पढ़ो और हिंदी शब्दों को लिखने का अभ्यास करो। बच्चों जो हिंदी शब्द हैं उनको लिखने का अभ्यास करना है बच्चों। मिट्टी, पंजाबी में कैसे लिखेंगे इसको? ये मिट्टी, और हिंदी में ये मिट्टी। ट को हलंत लगा दिया, हलंत लगाने से क्या होता है बच्चों? अक्षर आधा हो जाता है। जैसे यहाँ अधक पड़ा है तो यहाँ पे आधा अक्षर लिख देते हैं हिंदी में। प्रतियोगिता हिंदी में कैसे लिखेंगे? प के पैर के नीचे पड़ेगा र, प्रतियोगिता। कण, चौथा, पहला, रोटी। तो ये थे बच्चों पंजाबी से हिंदी में कैसे लिखने हैं, तो आपने हिंदी वाले शब्द लिखने का अभ्यास करना है। नीचे एक ही अर्थ के लिए पंजाबी और हिंदी भाषा में शब्द दिए गए हैं, इन्हें ध्यान से पढ़ो और हिंदी शब्दों को लिखो। स्कूल, पंजाबी में क्या बोलेंगे बच्चों? स्कूल, हिंदी में बोलेंगे पाठशाला। कीड़ियां, पंजाबी में किया बच्चों? कीड़ियां, हिंदी में क्या लिखेंगे? चींटियां। वेहड़ा, वेड़ा, वेड़े को क्या, क्या बोलते हैं बच्चों हिंदी में? आंगन। लाइन, पंजाबी में बोलते हैं लाइन, हिंदी में बोलेंगे कतार। आगे बच्चों संयुक्त अक्षर, संयुक्त अक्षर इसको पढ़ना है, समझना है, लिखना है बच्चों। ध, ध को हलंत, इसको हल चिन्ह भी बोल देते हैं बच्चों। हलंत लग गया मतलब ये आधा हो गया। ध य धयान। स को हलंत लगा बच्चों, थ आधा स हो गया, थ स्थान। म, म को हलंत लगा, ब, ब लंबी। च को हलंत लगा बच्चों, च आधा हो गया, छ। बच्चों देखो इसमें एक बात ध्यान से देखो, ये जो डंडी लगी है, ये जो ये आ, इसको हमने हटा दिया, यहाँ पे ये हट रही है, देखो ये, ये हट गई, आधा रह गया, ये माँ का ये डंडी हट गई, ये आधी रह गई, च से ये लाइन हट गई ये वाली, तो ये क्या है बच्चों? संयुक्त अक्षर हैं ये। आगे बच्चों एक ही अक्षर है, एक आधा है, एक पूरा अक्षर है, तो ये संयुक्त अक्षर बन गया। हलंत न मिलकर जो नया अक्षर बन गया। ट, आधा ट, पूरा ट, ऐसे इसको नीचे ट लिख देते हैं, जैसे मिट्टी, ऐसे भी लिख सकते हैं, लेकिन ऐसे ऐसे भी लिख सकते हैं हलंत डालकर। ट, आधा ट, ठ, ट, ठ, ऐसे भी लिख सकते हैं, इकट्ठा। आगे बच्चों हलंत न को हलंत आधा न और पूरा न, तो क्या बना? न, प्रसन्न। आगे है बच्चों त, त को आधा कर दिया, र क्या बन गया? त्र, आधा त र, त्र, ऐसे लिखते हैं त्र बच्चों, शातरा। आधा र स, देखो देखो बच्चों ये अक्षर के ऊपर लिखा गया, इसको र पढ़ना है और ये अक्षर से पहले पढ़ा जाएगा, अक्षर से पहले, स से पहले, रस, रिहर्सल, रिहर्सल, रिहर्स, रिहर्सल। तो बच्चों ये थे हमारे संयुक्त अक्षर। आगे बच्चों शब्द अर्थ, शब्दों के अर्थ है प्रतियोगिता, प्रतियोगिता क्या होता है बच्चों? होड़, कंपटीशन। रिहर्सल, ठीक ढंग और समय से पहले काम का अभ्यास करना, प्रैक्टिस करनी। कण, कण क्या होता है बच्चों? छोटा टुकड़ा। कतार, कतार क्या होता है? पंक्ति, लाइन। नन्ही, नन्ही होता है बच्चों छोटी। आंगन, आंगन क्या होता है बच्चों? वेड़ा, घर की सीमा में आने वाला वह खुला स्थान जिसे घर के का, कामों के लिए उपयोग में लाया जाता है। बिल क्या होता है बच्चों? बिल पढ़ा हमने पाठ में, जमीन में बनाया हुआ छेद, उसको क्या बोलेंगे? बिल। बिल में क्या कौन रहता है बच्चों? चींटियां रहती हैं। हाँ बच्चों आगे प्रश्न उत्तर हैं, बताओ रानी उदास क्यों हो गई बच्चों? क्योंकि रानी खेल प्रतियोगिता की फाइनल रिहर्सल में चौथे स्थान पर आई थी, इसलिए वो उदास हो गई। दादी माँ ने उसे, उसे किसे बच्चों? रानी को आंगन में क्या दिखाया? तो देखो दादी माँ ने उसे आंगन में चींटियों की एक लंबी कतार दिखाई, कतार मतलब लाइन दिखाई, जो रोटी के छोटे टुकड़ों को खींचकर अपने बिल की ओर ले जा रही थी। बिल क्या था बच्चों? चींटियों के रहने का स्थान, जहां पे चींटियां रहती हैं। दादी माँ ने बिल को कैसे बंद किया बच्चों? दादी माँ ने बिल को गीली मिट्टी से बंद किया। चींटियां किस प्रकार चल रही थी बच्चों? पंक्ति में चल रही थी, लाइन बनाकर चल रही थी। चींटियां कतार में चल रही थी।
हाँ बच्चों, रानी ने चींटियों से क्या प्रेरणा ली? तो रानी ने चींटियों से ये प्रेरणा ली, प्रेरणा मतलब शिक्षा ली कि यदि हम हिम्मत ना हारें और लगातार मेहनत करें तो सफलता अवश्य मिलती है। बच्चों, यही बात हमारे पर भी लागू होती है। अगर हम हिम्मत ना हारें, लगातार पढ़ाई करते रहें, लगन से पढ़ाई करें तो हमें सफलता अवश्य मिलेगी। हाँ बच्चों, आगे है पढ़ो और समझो। हाँ बच्चों, ये है विपरीत शब्द है, उल्ट शब्द इसको कह देते हैं बच्चों। अपोजिट, उदास। उदास क्या होता है बच्चों? खुश। गीली, सूखी, अंदर, बाहर, आगे, पीछे। आगे बच्चों, बहुवचन, एक वचन, बहुवचन। प्लूरल, चींटी, चींटियाँ, रानी, रानियाँ। आगे बच्चों, लिंग बदलो, छात्रा, छात्र। छात्रा कौन है बच्चों? लड़की जो पढ़ती है उसको छात्रा बोलते हैं, और जो लड़का होता है, जो पढ़ता है विद्यार्थी, उसको छात्र बोलते हैं। रानी, राजा। हाँ बच्चों, अंतर समझना है हमने। रानी आज उदास है, चींटियाँ मेहनत करती हैं। बच्चों देखो, है, हैं, इसमें क्या फ़र्क है बच्चों? यह बिंदी लगी हुई है, ये हैं, मतलब ये एक वचन है। जब ये यहाँ एक वचन होगा तो है आएगा, अगर बहुवचन होगा ज़्यादा आएँगे तो हैं आएगा। ये फ़र्क है है और हैं में। चींटियाँ रोटी के कणों को बिल की ओर ला रही थीं। रानी और दादी माँ आँगन में गई। बच्चों और, और ये क्या है? और, ओ, औ, इसमें बहुत फ़र्क है बच्चों। और होता है तरफ़, और और होता है अते, जैसे कहते हैं पंजाबी में एंड। तो ये है हमारा अंतर, है, हैं, और, और। आगे बच्चों, रचनात्मक अभिव्यक्ति है। ये चित्र देकर हमने कुछ वाक्य लिखने हैं, तो यहाँ वाक्य लिखे हुए हैं, इनको पूरा करना है हमने। तो ये दिया हुआ है बीच में क्या क्या लिखना है। पेड़ पर मधुमक्खियों का क्या लगा हुआ बच्चों? ये छत्ता लगा हुआ है, छत्ता लगा हुआ है। पेड़ के आसपास के कुछ पौधे लगे हुए हैं। किस चीज़ के पौधे लगे हुए हैं बच्चों? फूलों के। बच्चों देखो, फूलों के पौधे लगे हुए हैं। फूलों पर मंडरा रही हैं, क्या मंडरा रही हैं बच्चों? मधुमक्खियाँ। ये देखो, मधुमक्खियाँ मंडरा रही हैं फूलों के ऊपर।
वे फूलों से चूस रही हैं। क्या चूस रही हैं बच्चों? रस चूस रही हैं। देखो ये रस चूस रही हैं। इसी रस से वे क्या बनाती हैं? शहद बनाती हैं। शहद को बनाने में उन्हें बहुत बहुत क्या करना पड़ता है बच्चों? मेहनत करनी पड़ती है। कोई भी काम है बच्चों, उसको करने में मेहनत करनी पड़ती है। अगर हम मेहनत करेंगे तो हम जीवन के हर क्षेत्र में बच्चों कामयाब होंगे। धन्यवाद बच्चों।